पैसा कमाना हर किसी की चाहत होती है, लेकिन वही पैसा अगर गलत तरीके से कमाया गया हो तो आप पुलिस और ईडी के कस्टडी में आने में भी समय नहीं लगता है। आज हम बात कर रहे हैं film actress तमन्ना, जो काफी पॉपुलर actress है साउथ इंडिया में और हिंदी फिल्मों में, जिन्हें हमने बाहुबली में भी देखा। उसे ईडी ने पूरे दिन सम्मन के लिए बुलाया। गुवाहाटी ईडी ने तमन्ना को बुलाया, पहले भी बुलाया गया था लेकिन किसी प्रोफेशनल असाइनमेंट के कारण वो टाइम पर नहीं पहुंच पाई। अब वो आज पहुंची और ईडी का सवालों का सामना किया। तो आओ जाने हम केस पूरा, तमन्ना को बुलाया क्यों गया और किस केस में और आगे क्या होगा। bitcoin जहां पर लोगों को बताया जाता है कि ये एक ऐसा तरीका है जहां पर आप हर दिन पैसा दुगना तिगुना कर सकते हैं, तो बहुत सारे लालची लोग इसमें फंस जाते हैं। इसी का बेनिफिट उठाते हुए HPZ token ने एक नया स्कीम लेके आया, जहां पर वो कहता है आप 50 से साठ हजार रुपया हमें डालो और हर दिन चार हजार रुपया कमाओ। क्या ये पॉसिबल था? नहीं। फिर भी जो कुछ लालची लोग थे उन्होंने इस ऐप को डाउनलोड किया, पैसा लगाया और ये बहुत बड़े फ्रॉड का शिकार हो गए। इसी कंपनी का HPZ token का इवेंट में जो लॉन्चिंग इवेंट था उसमें tamannaah bhatia चीफ गेस्ट थी, इसीलिए ईडी ने tamannaah bhatia को भी क्वेश्चन के लिए बुलाया। अब जो HPZ token है वो क्या इंडियन कंपनी है या चाइनीज कंपनी है? तो ये एक चाइनीज कंपनी है जहां पर इंडियन पब्लिक से पैसा लेके हवाला के थ्रू इंडिया से बाहर पैसा भेज दिया गया। तो ईडी ने फिर पूरे इंडिया में तकरीबन 14 से 15 जगहों पर छापा मारा और 455 करोड़ के आसपास का प्रॉपर्टी और मनी सीज कर लिया गया। इसके 11 डायरेक्टर जो कंपनी में है सबको तलब किया गया है, सबको बुलाया गया है। इसी सिलसिले में तमन्ना को भी बुलाया गया क्योंकि तमन्ना इस इवेंट के चीफ गेस्ट में थी, तो इसलिए तमन्ना को भी बुलाया गया है। तमन्ना पहले नहीं जा सकी थी, उस समय उसके कुछ प्रोफेशनल असाइनमेंट थे। आज वो गुवाहाटी ईडी के सामने पेश हुई है और ये गुवाहाटी ईडी पर अब डिपेंड करता है कि तमन्ना को किस तरीके से ट्रीट करती है, कितना उससे इंफॉर्मेशन ले पाती है। और ये केस जैसे जैसे आगे बढ़ेगा दोस्तों मैं आपके सामने डिटेल आपको पहुंचाता रहूंगा। इस HPZ token ये एक bitcoin का कंपनी है जो कहता है माइनिंग हम करते हैं और हमारा bitcoin किसी और bitcoin के जो तरीका उससे ज़्यादा गुना से चलता है, स्पीड में भागता है, इसलिए हम पचास साठ हजार रुपए के भी इन्वेस्टमेंट पर पर डे मैं आपको चार हजार रुपये का रिटर्न दूंगा। तो ये एक तरीके से जाल था जिसे हमारे ईडी डिपार्टमेंट ने पकड़ा और इसी ईडी डिपार्टमेंट ने तमन्ना को, जो चीफ गेस्ट थी और इवेंट का एम्बेसडर थी, तो इसलिए भी तमन्ना को बुलाया गया और क्वेश्चन किया गया। तो अब ये देखना है कि तमन्ना ईडी के किन सवालों का जवाब देती है और उसका कितना इन्वॉल्वमेंट है। दुआ करते हैं कि तमन्ना जो हर दिल की धड़कन है, हर किसी की चाहत है, उनके ऊपर कोई आंच ना आए और वो इस फ्रॉड में इन्वॉल्व ना हो। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो के आने तक आप हमारे साथ बने रहें। Thank you.